नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। बादाम तेल के इन चमत्कारिक फायदों को जानकर आपके भी पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी और आप आज से ही इसका प्रयोग करना शुरू कर देंगे। दोस्तों, बादाम बादाम खाना जितना शरीर के लिए फायदेमंद होता है, उतना ही बादाम का तेल भी हमारी सेहत के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है। badam ke tel में विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन ई जैसे पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं बादाम का तेल प्रयोग करने से होने वाले चमत्कारी फायदों के बारे में। बादाम के तेल का रोजाना प्रयोग करने से हमारा शरीर तंदुरुस्त रहता है। बादाम खाने से हमारा दिमाग तेज होता है। बादाम के तेल का रोजाना प्रयोग बुद्धि और नसों के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है। बादाम के तेल से सिर पर मालिश करने से बालों की समस्या दूर होती है। बालों का झड़ना और सफेद होना रुक जाता है। बादाम के तेल से चेहरे पर मसाज करने से त्वचा में चमक आ जाती है। बादाम के तेल का प्रयोग आंखों के आसपास हुए काले घेरों के लिए भी बहुत अधिक लाभकारी है। बादाम के तेल से आंखों के आसपास मसाज करनी चाहिए, इससे आपकी आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। बादाम के तेल का प्रयोग रोजाना करने से त्वचा का रंग भी निखर जाता है। बादाम के तेल का प्रयोग करने से पेट के कई रोगों से छुटकारा पाया जा सकता है, जैसे कब्ज, एसिडिटी इत्यादि। बादाम के तेल का प्रयोग करने से चेहरे पे झुर्रियां जल्दी नहीं पड़ती। अगर नाखून ठीक से नहीं बढ़ रहे हैं तो बादाम के तेल की मसाज करनी चाहिए। अगर शरीर पर कोई घाव हो जाए तो बादाम के तेल का प्रयोग करने से घाव जल्दी भर जाता है। बादाम के तेल का प्रयोग फटे होठों के लिए भी बहुत अधिक लाभकारी होता है। बादाम के तेल की मालिश युवतियां अपने स्तनों के बढ़ाव के लिए भी कर सकती हैं। बादाम के तेल से सिर पर मालिश करने से आपके बाल लंबे और घने हो जाते हैं। बादाम मस्तिष्क और स्नायु प्रणालियों के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। यह बौद्धिक ऊर्जा बढ़ाने वाला, दीर्घायु बनाने वाला है। मीठे बादाम के सेवन से मांसपेशियों में दर्द जैसी तकलीफ से तुरंत आराम मिलता है। बादाम तेल का प्रयोग रंगत में निखार लाता है और बेजान त्वचा को रौनक प्रदान करता है। त्वचा की खोई नमी लौटाने में भी बादाम तेल सर्वोत्तम माना गया है। शुद्ध बादाम तेल तनाव को दूर करता है, दृष्टि को सही करता है, स्नायु के दर्द में भी रामबाण है। विटामिन डी से भरपूर बादाम तेल बच्चों की हड्डियों के विकास में भी योगदान करता है। बादाम तेल से रूसी दूर होती है और बालों में चमक आती है। बादाम तेल का इस्तेमाल बाहर से किया जाए या फिर इसका सेवन किया जाए, यह हर बीमारी के इलाज में रामबाण है। हर रोज रात को 250 ग्राम गुनगुने दूध में 5 से 10 एम एल बादाम तेल मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। त्वचा को नरम मुलायम बनाने के लिए आप इसका प्रयोग लगाने के लिए भी कर सकते हैं। नहाने से 2 से 3 घंटे पहले इसे लगाना आदर्श माना जाता है।
बादाम तेल की मालिश न सिर्फ बालों के लिए अच्छी होती है, बल्कि मस्तिष्क के विकास में भी बहुत अधिक फायदेमंद है। हफ्ते में एक बार बादाम तेल की मालिश जरूर करनी चाहिए। यह पेट की तकलीफों को दूर करने के साथ साथ आंत के कैंसर के इलाज में भी बहुत अधिक उपयोगी है। बादाम तेल के नियमित सेवन से कोलेस्ट्रॉल को कम किया जा सकता है, यानी यह हमारे दिल की सेहत के लिए भी बहुत अधिक फायदेमंद है। तो दोस्तों, आप भी बादाम के तेल का प्रयोग करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए।